नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel DS classes पे। आज की ये वीडियो आप सब लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यूपी टेट और सी टेट दोनों परीक्षाओं में पूछे जाने वाले बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से संबंधित महत्वपूर्ण 30 क्वेश्चंस को इस practice set में हम डिस्कस करने वाले हैं और आगामी यूपी टेट और सी टेट एग्जाम में इस वीडियो से आपके चार से पाँच मार्क्स कम से कम पक्के हो सकते हैं। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा देखें और ध्यान से देखें। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो और क्वेश्चन नंबर एक देखते हैं क्या है। एक परिस्थिति में अर्जित ज्ञान का दूसरी परिस्थिति में उपयोग कहलाता है। ऑप्शन ए सीखने की विधियां, ऑप्शन बी सीखने में स्थानांतरण, ऑप्शन सी सीखने में पठार, ऑप्शन डी सीखने में रुचि। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा आप सभी लोग कमेंट करके बताएं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, यदि एक परिस्थिति में अर्जित ज्ञान दूसरी परिस्थिति के में उपयोग किया जाता है तो उसे सीखने में स्थानांतरण या अधिगम का स्थानांतरण कहते हैं। क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन कहलाता है। ऑप्शन ए स्मृति, ऑप्शन बी सीखना, ऑप्शन सी प्रेरणा, ऑप्शन डी चिंतन। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा आप सभी लोग कमेंट करके फटाफट बताएं। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन को सीखना या अधिगम कहते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तीन है, सांख्यिकी में वह रेखाचित्र जिसमें आवृत्तियों को स्तंभों द्वारा प्रदर्शित किया जाता है क्या कहलाता है? ऑप्शन ए स्तंभाकृत, ऑप्शन बी आवृत्त बहुभुज, ऑप्शन सी संचयी आवृत्त, ऑप्शन डी रेखाचित्र। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए स्तंभाकृत। आगे बढ़ते हैं साथियों, क्वेश्चन नंबर चार है दोस्तों, विकास की किस अवस्था में बुद्धि का अधिकतम विकास होता है? ऑप्शन ए बाल्यावस्था, ऑप्शन बी शैशवावस्था, ऑप्शन सी किशोरावस्था, ऑप्शन डी प्रौढ़ावस्था। तो इस प्रश्न का राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी, बुद्धि का जो अधिकतम विकास है वो किशोरावस्था में होता है। क्वेश्चन नंबर पांच देख लेते हैं साथियों। शिशु का अधिकांश व्यवहार आधारित होता है। ऑप्शन ए मूल प्रवृत्ति पर, ऑप्शन बी नैतिकता पर, ऑप्शन सी वास्तविकता पर, ऑप्शन डी ध्यान से। तो इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन ए, जो शिशु होता है उसका अधिकांश व्यवहार मूल प्रवृत्तियों पर निर्भर होता है और मूल प्रवृत्तियां कुल चौदह हैं और इसको किसने बताया है? मैकडूगल साहब ने बताया है और प्रत्येक मूल प्रवृत्ति से एक संवेग जुड़ा होता है। आगे क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं। अंतर्दृष्टि द्वारा सीखने के सिद्धांत में कोहलर ने प्रयोग किया था। ऑप्शन ए कुत्ते पर, ऑप्शन बी वन मानुषों पर, ऑप्शन सी बिल्ली पर, ऑप्शन डी चूहों पर। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा आप सभी लोग फटाफट कमेंट करके आंसर दीजिए। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, अंतर्दृष्टि सिद्धांत जो है उसमें कोहलर ने अपना प्रयोग वन मानुषों पर किया था और वन मानुष जो थे उसका नाम था सुल्तान। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं दोस्तों।
यह आवश्यक नहीं है कि उच्च बुद्धि वाले बच्चे डैश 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 में भी उच्च होंगे। ऑप्शन ए सृजनशीलता में, ऑप्शन बी अध्ययन में, ऑप्शन सी विश्लेषण में, ऑप्शन डी अच्छे अंक प्राप्त करने में। तो इस प्रश्न का राइट आंसर आप सभी लोग फटाफट कमेंट करें। बहुत सही, इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा, सृजनशीलता में। क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर आठ है हमारा, ध्यान केंद्रित करने की आंतरिक दशा है। ऑप्शन ए अवधि, ऑप्शन बी नवीनता, ऑप्शन सी रुचि, ऑप्शन डी आकार। तो इस प्रश्न का राइट आंसर आप सभी लोग कमेंट करके बताएं क्या होगा। बहुत से इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन सी है रुचि। ध्यान केंद्रित करने की आंतरिक दशा को रुचि कहते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ दोस्तों, निम्न में से किस विधि का उपयोग स्मृति को मापने के लिए नहीं किया जाता है? ऑप्शन ए प्रत्याहन विधि, ऑप्शन बी तार्किक विधि, ऑप्शन सी पहचान विधि, ऑप्शन डी पुनः सीखना विधि। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी तार्किक विधि जो है वो गणितीय संकल्पना से संबंधित विधि है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ऐसा कोई टेट का एग्जाम या सीटेट का एग्जाम नहीं जो इससे ना पूछा जाता हो। प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण या जिसे टैट कहते हैं का विकास के द्वारा किया गया। इस प्रश्न को इस प्रकार से पूछा जा सकता है, प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण के प्रतिपादक कौन है? Option A Simond, option B Holtzman, option C Murray, option D Bellak. तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? बहुत सही, इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन सी मरे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ा योगदान है। ऑप्शन ए विषय केंद्रित शिक्षा, ऑप्शन बी शिक्षक केंद्रित शिक्षा, ऑप्शन सी क्रिया केंद्रित शिक्षा, ऑप्शन डी बाल केंद्रित शिक्षा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर है आपका क्या? ऑप्शन डी बाल केंद्रित शिक्षा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वृद्धि और विकास के सिद्धांतों से संबंधित नहीं है? ऑप्शन ए निरंतरता का सिद्धांत, ऑप्शन बी वर्गीकरण का सिद्धांत, ऑप्शन सी समन्वय का सिद्धांत, ऑप्शन डी व्यक्तिकता का सिद्धांत। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा क्या होगा? ऑप्शन बी वर्गीकरण का सिद्धांत जो है वो वृद्धि और विकास से संबंधित सिद्धांत नहीं है। क्वेश्चन नंबर तेरह है दोस्तों, कक्षा शिक्षण में पाठ प्रस्तावना सोपान सीखने के किस नियम पर आधारित है? ऑप्शन ए प्रभाव का नियम, ऑप्शन बी सदृशता का नियम, ऑप्शन सी तत्परता का नियम, ऑप्शन डी सहचर्य का नियम। तो इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन सी तत्परता का नियम। और सीखने के नियम थॉर्नडाइक महोदय ने दिए हैं और उन्होंने दो भागों में बांटा है सीखने के नियमों को, एक तो प्रमुख नियम और दूसरे गौण नियम। तीन प्रमुख नियम जो हैं वो प्रभाव का नियम, अभ्यास का नियम और तत्परता का नियम है, बाकी पांच गौण नियम है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह, संप्रत्यय निर्माण का प्रथम सोपान है। ऑप्शन ए सामान्यीकरण, ऑप्शन बी विभेदीकरण, ऑप्शन सी प्रत्यक्षीकरण, ऑप्शन डी पृथक्करण। तो इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन सी प्रत्यक्षीकरण। संप्रत्यय निर्माण का प्रथम सोपान जो है प्रत्यक्षीकरण है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सभी लोग ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, प्रेक्षणात्मक अधिगम संप्रत्यय डैश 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 द्वारा दिया गया था। Option A Tolman, option B Bandura, option C Thorndike, option D Kohler. तो इस प्रश्न का राइट आंसर है प्रेक्षणात्मक अधिगम का संप्रत्यय जो है बंडूरा के द्वारा दिया गया था। क्वेश्चन नंबर सोलह, अधिगम में खाली जगह ने प्रभाव का नियम दिया था। Option A Pavlov, option B Skinner, option C Watson, option D Thorndike. तो इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन सी थॉर्नडाइक। अभी आपको ऊपर बताया है, ये प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक थे। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, अवधान के आंतरिक अथवा व्यक्तिनिष्ठ निर्धारक है। ऑप्शन ए रुचि, लक्ष्य, अभिवृत्ति, ऑप्शन बी उद्दीपक वस्तु प्राविधि, ऑप्शन सी प्रकाश ध्वनि गंध, ऑप्शन डी पुरस्कार दंड प्रोत्साहन। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए रुचि और लक्ष्य अभिवृत्ति। ये जो है आंतरिक या व्यक्तिनिष्ठ निर्धारक हैं, जबकि पुरस्कार दंड प्रोत्साहन ये बाह्य निर्धारक हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह देख लेते हैं। बाल मनोविज्ञान का क्षेत्र है। ऑप्शन ए केवल शैशवावस्था की विशेषताओं का अध्ययन, ऑप्शन बी केवल गर्भावस्था की विशेषताओं का अध्ययन, ऑप्शन सी केवल बाल्यावस्था की विशेषताओं का अध्ययन, ऑप्शन डी गर्भावस्था से किशोरावस्थाओं की विशेषताओं का अध्ययन। तो इस प्रश्न का राइट आंसर आपका होगा, आप सभी लोग कमेंट करके बताएं, बहुत आसान है। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन डी गर्भावस्था से किशोरावस्था की विशेषताओं का अध्ययन करना ही बाल विकास या बाल मनोविज्ञान का क्षेत्र है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देख लेते हैं। वह अवस्था जो कि माता के इक्कीसवें गुणसूत्र जोड़े के अलग ना हो पाने के कारण होती है क्या कहलाती है? Option A Down syndrome, option B Klinefelter syndrome, option C Turner syndrome, option D Wilson syndrome. तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए डाउन सिंड्रोम। अगला क्वेश्चन और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर बीस है, कोहलबर्ग के अनुसार किस अवस्था में नैतिकता बाह्य कारकों द्वारा निर्धारित होती है? ऑप्शन ए पूर्व पारंपरिक अवस्था, ऑप्शन बी पारंपरिक अवस्था, ऑप्शन सी पाश्चात या पश्च पारंपरिक अवस्था, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन ए पूर्व पारंपरिक अवस्था। कोहलबर्ग ने नैतिक विकास की कुल तीन अवस्थाएं दी हैं। पहली है पूर्व पारंपरिक अवस्था, दूसरी पारंपरिक अवस्था, तीसरी है पश्च या उत्तर पारंपरिक अवस्था। और इनको तीनों को कुल छह भागों में बांटा गया है। कितने भागों में बांटा गया है? कुल छह भागों में बांटा गया है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया क्वेश्चन है, इसे आप सभी लोग नोट डाउन कर लीजिए अपनी कॉपी में। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही क्रम है? ऑप्शन ए अंडाणु शुक्राणु ब्लास्टोसिस्ट युग्मनज, ऑप्शन बी ब्लास्टोसिस्ट युग्मनज अंडाणु व शुक्राणु, ऑप्शन सी ब्लास्टोसिस्ट युग्मनज अंडाणु शुक्राणु, ऑप्शन डी अंडाणु शुक्राणु युग्मनज या ब्लास्टोसिस्ट। तो इस प्रश्न का राइट आंसर आप सभी लोग कमेंट करें। तो इस प्रश्न का राइट आंसर जो है वो ऑप्शन डी सही है। पहले अंडाणु, फिर शुक्राणु, फिर युग्मनज बनता है, फिर उसके बाद ब्लास्टोसिस्ट की प्रक्रिया होती है। क्वेश्चन नंबर 22, अंतर्मुखी, बहिर्मुखी तथा उभयमुखी व्यक्तित्व का वर्गीकरण किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया है? ऑप्शन ए Kretschmer, option B Jung, option C Sheldon, option D Sprenger. ये चारों मनोवैज्ञानिक जो हैं ये व्यक्तित्व के जो वर्गीकरण है उनसे संबंधित हैं, लेकिन इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा आप सभी लोग कमेंट करके फटाफट बताएं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा option B Jung. Question number 23 है दोस्तों, उदाहरण, निरीक्षण, विश्लेषण, वर्गीकरण, नियमीकरण निम्नलिखित में से किस विधि के सोपान है? ऑप्शन ए आगमन विधि, सॉरी ऑप्शन ए निगमन विधि, ऑप्शन बी आगमन विधि, ऑप्शन सी अंतर्दर्शन विधि, ऑप्शन डी बहिर्दर्शन विधि। तो इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन बी आगमन विधि। आगमन विधि में सबसे पहले उदाहरण होते हैं, फिर उनका निरीक्षण होता है, फिर विश्लेषण होता है, फिर उनका वर्गीकरण किया जाता है और उसके बाद में सामान्यीकरण या नियमीकरण किया जाता है, जबकि निगमन विधि में इसके विपरीत होता है। क्वेश्चन नंबर 24 है, फ्रायड के अनुसार हमारे मूल्यों का आंतरिकरण या आंतरिकीकरण में होता है, किसमें होता है? ऑप्शन ए इदम, ऑप्शन बी अहम, ऑप्शन सी पराहम, ऑप्शन डी परिस्थितियां। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी परा अहम में हमारे मूल्यों के आंतरिकीकरण का होता व्यवस्था होती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25 है, व्यवहारवादी डैश डैश ने कहा मुझे नवजात शिशु दे दो, उसे डॉक्टर, वकील, चोर या जो चाहूँ बना सकता हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट, कम से कम 10 बार पूछा गया स्टेटमेंट है। Option A Freeman, option B Newman, option C Watson, option D Holzinger. तो इस प्रश्न का राइट आंसर जो है वो आपका ऑप्शन सी है, वाटसन। इन्हीं को व्यवहारवाद का जनक भी माना जाता है और इन्होंने ये स्टेटमेंट दिया था और इस बार ये आने वाला है यूपी टेट एग्जाम में, आप सभी लोग नोट डाउन करके लिख लेना। क्वेश्चन नंबर 26 है, ध्यान आकर्षित होने में डैश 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 की प्रमुख भूमिका होती है, यानी खाली जगह में क्या भरा जाएगा? ऑप्शन ए उद्दीपन की तीव्रता, ऑप्शन बी उद्दीपन की उपादेयता, ऑप्शन सी उद्दीपन की विश्वसनीयता, ऑप्शन डी उद्दीपन की सक्रियता। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा उद्दीपन की तीव्रता। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 27 है, डैश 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 छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला है। ऑप्शन ए शिक्षण, ऑप्शन बी सहानुभूति, ऑप्शन सी समदृष्टि, ऑप्शन डी प्रेरणा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा प्रेरणा, जिसे अभिप्रेरणा भी मनोविज्ञान में कहा जाता है। तो ये है अभिप्रेरणा जो है छात्रों में रुचि उत्पन्न करने की एक कला का नाम है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28 है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। फ्रायड के अनुसार ग्रहण किए या सीखे तथ्यों को धारण करने या पुनः स्मरण करने की असफलता को विस्मरण कहते हैं। ऑप्शन बी विस्मरण का अर्थ है किसी समय प्रयत्न करने पर भी किसी पूर्व अनुभव का स्मरण करने या पहले की सीखी हुई किसी क्रिया को करने की असफलता। और ऑप्शन सी है आपका विस्मरण या प्रवृत्त वह प्रवृत्ति है जिसके द्वारा दुखद अनुभव को स्मृति से अलग कर दिया जाए। ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर आप सभी लोग कमेंट करके बताएं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 29 है और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। एस ओ आर कौन सी? एस ओ आर किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया? Option A Watson, option B Koffka, option C Kohler, option D गेस्टाल्टवादी। तो इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन ए वाटसन, और ये व्यवहारवादी थे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30 है और आज के वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है। वह मापनी जिससे जिसमें अंतराल मापनी के समस्त गुण के साथ परम शून्य भी हो कहलाती है। ऑप्शन ए नामित मापनी, ऑप्शन बी क्रमसूचक मापनी, ऑप्शन सी अंतराल मापनी, ऑप्शन डी अनुपात मापनी। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन सी होगा, अंतराल मापनी उसे कहते हैं। साथियों ये मनोविज्ञान के बहुत ही इंपॉर्टेंट तीस क्वेश्चंस का कलेक्शन था। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों में शेयर कर देना। यदि इस वीडियो में कोई त्रुटि आपको लगे तो प्लीज़ वीडियो के नीचे कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं, जिससे आगे की वीडियो में होने वाली गलतियों से बचा जा सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।